नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel HP job alert में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल जेल वार्डर भर्ती 2021 के बारे में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हिमाचल में 370 व महिला वार्डर के 24 पद भरे जाएंगे। यह भर्ती अनुबंध के आधार पर होगी और उन्हें अठहत्तर सौ दस रुपये मासिक वेतन दिया जाएगा और अभ्यर्थी नियमित भी हो सकेंगे। इसमें भर्ती एवं पदोन्नति नियमों में जो संशोधन किया गया है, ये अब ये are and P rules 2020 के नाम से कहलाएंगे। सामान्य वर्ग के लिए इसकी जो आयु रहेगी 18 से 23 वर्ष होगी, जबकि एससी, एसटी और ओबीसी अभ्यर्थियों के लिए 18 से 25 वर्ष रहेगी। जो होम गार्ड्स वगैरह रहेंगे उनके लिए 20 से 28 वर्ष और सबसे पहले इसमें भी ग्राउंड होगा, उसके बाद जो इसमें पास कर जाएंगे उनके लिए लिखित परीक्षा ली जाएगी और लिखित जो परीक्षा होगी, रिटन एग्ज़ाम जो होगा वो 85 अंकों का होगा। इसमें इंग्लिश, हिंदी और सामान्य ज्ञान, गणित एवं विज्ञान और तर्क क्षमता के सतारह सतारह क्वेश्चन रहेंगे। सामान्य वर्ग के लिए आयु सीमा 18 से 23 वर्ष होगी और ओबीसी, एससी, एसटी के लिए 18 से 25, होमगार्ड के लिए 20 से 28 वर्ष। इसमें टोटल जो पोस्ट रहेगी वो चार सौ सतारह पोस्ट रहेंगी और सहायक अधीक्षक जो जेल में रहेंगे उनके 23 पद रहेंगे। इनके लिए योग्यता जो है आपकी स्नातक यानी कि आपकी डिग्री होनी चाहिए। और पुरुष के लिए ऊंचाई की बात करें तो पाँच फुट छः इंच सामान्य वर्ग के लिए, एससी, एसटी और ओबीसी के लिए पाँच फुट चार इंच और महिला के लिए सामान्य वर्ग के लिए तो पाँच फुट दो इंच और एससी, एसटी, ओबीसी महिला के लिए पाँच फुट। और पे स्केल की बात करें तो दस हज़ार तीन सौ, चौंतीस हज़ार आठ सौ और छियालीस सौ आपका ग्रेड पे रहेगा। जेल वार्डर के पद जो हैं इसमें तीन सौ चौरानवे पद रहेंगे और पुरुष के इसमें तीन सौ सत्तर पद, महिला के चौबीस पद रहेंगे। और क्वालिफिकेशन आपकी बारहवीं पास रहेगी। और जेल वार्ड के लिए आपकी वार्डर के लिए, जेल वार्डर के लिए आपका वेतनमान जो पे स्केल रहेगी पाँच हज़ार नौ सौ दस रुपये से बीस हज़ार दो सौ और उन्नीस सौ ग्रेड पे रहेगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।